तो स्टूडेंट्स आज हम प्रूव करेंगे कि साइन ज़ीरो डिग्री ज़ीरो क्यों होता है एंड इसके बाद करेंगे कॉस ज़ीरो डिग्री वन क्यों होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बनाओ एक राइट एंगल ट्रायंगल। ये आपका थीटा है, इसे ए बोल दो, इसे बी बोल दो, इसे सी। ये आपको पता है पी होता है perpendicular, this is B, this is hypotenuse, ठीक है। तो मुझे बताओ साइन थीटा क्या होता है? It is P upon H. अगर ये थीटा ज़ीरो डिग्री हो जाए, ठीक है, अगर ये थीटा ज़ीरो डिग्री हो जाए तो हाइपोटेन्यूज कहाँ पर आ जाएगा? ऐसे आ जाएगा, मतलब परपेंडिकुलर रहेगा ही नहीं, ठीक है, ज़ीरो हो गया, और हाइपोटेन्यूज तो वैसे ही रहेगा एच, ठीक है। तो ये हो गया sine zero degree is equal to zero divided by any number, the result is zero. तो फर्स्ट पार्ट आपका प्रूव हो गया। सिमिलरली अब करते हैं कॉस ज़ीरो डिग्री वन क्यों होता है। कॉस ज़ीरो डिग्री क्या होता है? पहले बताओ कि कॉस थीटा क्या होता है? It is base upon hypotenuse, ठीक है। तो अगर ये थीटा ज़ीरो हो जाए तो हाइपोटेन्यूज किसके इक्वल होगा? बेस के इक्वल हो जाएगा। तो जहां हाइपोटेन्यूज लिखा है वहां बेस लिख दो। तो कॉस ज़ीरो डिग्री इस तरह से आपका क्या आ जाएगा? वन। तो हमने क्या प्रूव किया? साइन ज़ीरो डिग्री हमारा हो गया ज़ीरो, कॉस ज़ीरो डिग्री हो गया हमारा वन, और इनके इन दोनों से हम कर सकते हैं tan zero. Tan zero degree क्या होगा? Sine zero degree upon cos zero degree, जो हो जाएगा ज़ीरो अपॉन वन, यानी कि ज़ीरो, ठीक है। आई होप आपको ठीक से क्लियर हो गया होगा सारे के सारे result, sine zero, cos zero and tan zero, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.